दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम Newsmanthan के साथ मैं Urmilesh. हर बार की तरह इस बार भी आज के एपिसोड में देश की कुछ प्रमुख खबरें, ऐसी खबरें जो आमतौर पे आप विश्लेषण के साथ आपको मेनस्ट्रीम मीडिया में या टीवीपुरम् में भी नहीं दिखती हैं, मैं उस उन खबरों को इस कार्यक्रम में उठाता हूं। दोस्तों, राहुल गांधी इस समय लगातार वह भी चुनाव प्रचार में निकल पड़े हैं। हालांकि भारतीय जनता पार्टी के नेता, खासकर गृह मंत्री अमित शाह जी, नड्डा साहब भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, ये लोग चुनाव प्रचार, खासकर जो राज्यों में चुनाव हो रहे हैं, होने वाले हैं, कुछ ही दिन में नोटिफिकेशन हो जाएगा, चाहे वो मध्यप्रदेश हो, चाहे वो राजस्थान हो, चाहे वो तेलंगाना का इलाका हो या छत्तीसगढ़ का, इन इलाकों में अगर सबसे अधिक अगर अब तक चुनाव बैठकें या, या किसी अन्य कारणों से जो दौरे हुए हैं नेताओं के, तो भारतीय जनता पार्टी के हुए हैं। लेकिन देर सवेर प्रियंका गांधी और राहुल गांधी भी अलग-अलग सभाएं अब करने लगे हैं। राहुल गांधी, जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो मध्यप्रदेश में लगातार घूम रहे हैं और उन्होंने कई जगह चुनाव सभाएं की हैं, मीटिंगें की हैं, अपने, अपने नेताओं की भी बैठकें की हैं और रैलियां भी की हैं। मैं समझता हूं कि कांग्रेस हिस्ट्री में, कांग्रेस हिस्ट्री में पिछले चार एक पांच दशक की राहुल गांधी पहले कांग्रेसी नेता हैं जो सीधे सीधे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ पर सीधे वैचारिक हमला कर रहे हैं। इस तरह का खुला वैचारिक हमला मुझे नहीं याद है कि किसी भी बड़े कांग्रेसी नेता ने, चाहे वो प्रधानमंत्री रहा हो या कांग्रेस का अध्यक्ष रहा हो, उसने कभी इस तरह से किया हो जिस तरह राहुल गांधी कर रहे हैं। नरेंद्र मोदी की सरकार पर गंभीर आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि मोदी की सरकार, मोदी जी की सरकार अपने को कहती है कि OBC की सरकार है, OBC इसमें बहुतायत हैं, वो स्वयं अपने को OBC कहते हैं, लेकिन सच यह है कि मोदी जी की सरकार की नजर में सिर्फ RSS है और इसके अलावा कारपोरेट जो हाउसेज हैं उनका, उन्होंने खासकर एक बड़े कारपोरेट हाउस का नाम लिया, अडानी साहब का। तो उन्होंने कहा कि ये जो सरकार है वो कुछ ही लोगों के लिए काम करती है, कुछ ही खेमों के लिए काम करती है। एक तो कारपोरेट जिसमें एक पर्टिकुलर उद्योगपति का नाम वो लेते हैं बार-बार, और दूसरी तरफ वो कहते हैं कि RSS, और वो कहते हैं कि RSS ने तो दे, काम दे रखा है इन लोगों को, और वो फिर आरोप लगाते हैं कि नफरत फैलाने का काम है। इसके अलावा वो अपनी सभाओं में ये भी कह रहे हैं, आप देख सकते हैं उनके स्वयं वीडियो, वो ये कहते हैं कि जो एमपी एमएलए हैं भारतीय जनता पार्टी के सत्ताधारी दल के, दरअसल फैसले कानून बनाने का वो ज़रूर करते हैं, लेकिन वो बस मुहर लगाते हैं, असल चीज़ें कहीं और से तय होती हैं। उनका इशारा फिर वही है, RSS. तो इस तरह की जो बातें वो कर रहे हैं, कांग्रेस पार्टी में वाकई अगर देखा जाए तो इस तरह से खुलकर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ पर, कारपोरेट और बीजेपी के गठबंधन पर इस तरह से खुलकर बात पहले नहीं होती थी। अब देखना है कि इस चुनाव में राहुल गांधी के इस कदर हमलावर होने पर क्या प्रतिक्रिया जनता की होती है। क्या वाकई समाज, क्योंकि राजनीतिक चेतना के अलग-अलग स्तर हैं, लेवल हैं इस देश के अलग-अलग हलकों में, क्या मध्य भारत में भी लोग इसको उसी रूप में ले सकते हैं जैसे तमिलनाडु में लेते हैं, केरल में लेते हैं या कर्नाटक में भी हाल में लिया लोगों ने? एक बड़ा बड़ा ये फैसला हो सकता है। लोगों की चेतना क्या वाकई पहले से बेहतर हुई है, गुणात्मक रूप से उसमें कोई फर्क आया है, या अभी भी खासकर मध्य भारत के इन स्टेट्स में हिंदुत्व की पकड़, उसकी पैठ अभी भी इंटैक्ट है। राहुल गांधी ने एक और बात, वो एक, एक बात और वो बहुत शिद्दत के साथ उठा रहे हैं। ये भी बात कभी कांग्रेस के नेताओं ने पूरी हिस्ट्री में, चार पांच दशक की बात मैं नहीं कर रहा हूं, अपने पूरे इतिहास में कभी नहीं की, और वो ये है कि OBC का सवाल उठा रहे हैं और वो मोदी जी को और मोदी जी के नेतृत्व को एक तरह से नकली OBC बता रहे हैं। उनका कहना है कि OBC का नाम ये सरकार लेती है लेकिन OBC के लिए काम नहीं करती है। अब उसका तो ठे-, एक ठोस उदाहरण वो सामने रखते हैं। वो कहते हैं कि साहब, महिला आरक्षण विधेयक का हम सबने समर्थन किया, हम चाहते थे कि महिला आरक्षण विधेयक आया, हमारी सरकार किन्हीं कारणों से नहीं ला पाई थी, जबकि राज्यसभा से पारित किया था, लोकसभा में हमें नहीं समर्थन मिला या नहीं मिल सकता था, जो भी कारण रहा हो। लेकिन वो कहते हैं कि अगर बीजेपी की सरकार ने, एनडीए की सरकार ने लाया तो हमने उसका समर्थन किया, लेकिन हम ये चाहते थे कि इसमें बदलाव हो। एक तो कानून तत्काल लागू कर दिया जाए, डीलिमिटेशन के हवाले न किया जाए, फिर तो 10-15 साल 20 साल पता नहीं कब लागू होगा। जनगणना के बारे में हमने कहा कि जातिवार जनगणना करा दी जाए पहले, लेकिन सरकार ने वो भी नहीं कराया। और इसके अलावा राहुल गांधी कहते हैं कि महिला आरक्षण के अंदर OBC कम्युनिटी यानी पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए अलग से कोटा निर्धारित हो, ये भी हमने कहा। इन सभी हमारी मांगों को खारिज कर दिया गया।
तो ये सवाल वो बार बार उठा रहे हैं कि OBC जो देश में 50 परसेंट है, राहुल गांधी ने बार बार कहा है अपनी रैलियों में कि 50 फ़ीसदी है, हालाँकि 50 फ़ीसदी से संख्या शायद ज़्यादा कुछ है, अगर नई जनगणना होगी तो उससे पता चल पाएगा। लेकिन 50 फ़ीसदी OBC कहकर वो बार बार कह रहे हैं कि इनका रिप्रेजेंटेशन नहीं है सरकार में। 90 जो सेक्रेटरी गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया में है उनमें सिर्फ़ दो या तीन है, तीन तीन की बात वो कर रहे हैं और बताते हैं कि शुरू पहले तो बिल्कुल ही नहीं थे, ज़ीरो था, अभी तीन है। तो वेयर is the representation, कहां पर प्रतिनिधित्व है OBC का मोदी जी की सरकार में? और जिन मंत्रियों और जिन सांसदों की वो बात करते हैं कि हमारे पास इतने OBC हैं, उनकी क्या भूमिका होती है? क्योंकि उनका तो बार बार ये कहना है कि सरकार को RSS के लोग चला रहे हैं या कारपोरेट के लोग चला रहे हैं, ऐसी बात वो कहते हैं। तो राहुल गांधी जिस तरह से शिद्दत के साथ और बिल्कुल हमलावर होकर ये सब बातें कह रहे हैं, ये कांग्रेस के इतिहास में ऐसी ट्रेडिशन थी नहीं। हमारा यही सवाल है एक जर्नलिस्ट के तौर पे कि क्या ये चीजें क्लिक करेंगी, इस चुनाव में दिखाई पड़ेगा। तो ये फैसले बहुत महत्वपूर्ण हैं। कांग्रेस के OBC डिस्कोर्स पर, उस विमर्श पर भी ये फैसला आएगा। और संजोगवश दोस्तों, जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो आज ही आरक्षण जो महिलाओं का हुआ है उसमें एससी एसटी की महिलाओं के लिए आरक्षण तो जरूर है, लेकिन वो महिला आरक्षण के दायरे से बाहर है। बाहर इस सेंस में मैं कह रहा हूं कि एससी एसटी कम्युनिटी के लिए जो पार्लियामेंट और विधानमंडलों, विधानसभाओं में सीटें पहले से रिजर्व हैं, उन्हीं सीटों में से महिलाओं को दी जा रही है सीट, अलग से नहीं दी जा रही है। तो एक तो इस पर सवाल है, और दूसरा सवाल है कि OBC की महिलाओं के लिए आरक्षण का जो दायरा निर्धारित किया गया है 33%, उसमें जगह नहीं दी गई है। तो बहुत सारे OBC एसोसिएशन और ऑर्गेनाइजेशन आज उन्होंने आरक्षण के उस विधेयक के खिलाफ अभियान चलाया है। वो उन्होंने धरना कहीं दिया है, कहीं प्रदर्शन भी कुछ लोग जगहों पर किया है और कुछ जगहों पर डॉक्यूमेंट वगैरह भी जलाए हैं। ये आज की खबर आ रही है और उनका कहना है कि ये दरअसल महिला आरक्षण के वे समर्थक हैं, OBC एसोसिएशंस कह रही हैं, उनके जो एक्टिविस्ट हैं वो कह रहे हैं, लेकिन ये दरअसल महिला आरक्षण विधेयक न होकर ये सवर्ण महिला आरक्षण विधेयक बनकर रह जाएगा, क्योंकि इसमें एससी एसटी की महिलाओं का अंदर उनके आरक्षण नहीं है और OBC को भी तो जगह ही नहीं मिली है। तो आज हमारी एक खबर है कि आखिर अपने देश की जो सत्ताधारी पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी, सरकार, सरकार में बैठे हुए लोग अचानक पिछले कुछ दिनों से ये खालिस्तान का हौवा क्यों खड़ा कर रहे हैं? हम सब जानते हैं कि एक दौर था जब पंजाब में खालिस्तान के नाम पर कुछ सिरफिरे लोग, कुछ शरारती लोग तमाम तरह की गतिविधियाँ कर रहे थे और उपद्रव इतना बढ़ गया कि वो आतंकवाद का रूप धारण कर लिया, उग्रवाद का रूप धारण कर लिया। लेकिन उसकी भी एनालिसिस अगर की जाए, हम डिटेल में नहीं जाएँगे, तो उसके पीछे भी दलीय राजनीति के अपने झगड़े थे जिसमें पंजाब में उग्रवाद उभर कर सामने आया और कुछ सामाजिक आर्थिक परिस्थितियाँ थी। सवाल इस बात का है कि आज उस खालिस्तान का हौवा क्यों खड़ा किया जा रहा है, उसके भूत को फिर से क्यों उभारा जा रहा है जो पंजाब में, भारत के पंजाब में जिसका कोई नामो निशान नहीं है। अच्छी खासी सरकारें चलती आई हैं पंजाब में, न जाने कितने चुनाव हो चुके। वहां की डेमोक्रेसी आपके मणिपुर से ज्यादा वाइब्रेंट है, पंजाब की जम्मू कश्मीर से ज्यादा वाइब्रेंट है, जहां न जाने कितने समय से राष्ट्रपति या राज्यपाल का शासन है, अब तो उपराज्यपाल का शासन है, यानी सत्ताधारी दल का एक तरह से शासन है। तो कई ऐसे प्रदेश हैं, मैं तो कहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी शासित ज्यादातर प्रदेशों से बेहतर सरकारें पंजाब में चलती आई हैं। कोई उग्रवाद की ऐसी बात नहीं हुई। हां, नशे का जरूर मामला है पंजाब में रहा है, उसमें भी कमी आई है। तो आखिर क्या वजह है कि ये खालिस्तान का भूत, खालिस्तान का जो हौवा ऑल ऑफ सडन ये खड़ा किया जा रहा है? दोस्तों, एक बात बताऊं, पिछले कुछ समय से अगर आप देखें तो समय-समय पर टीवीपुरम् के जरिए और मेनस्ट्रीम मीडिया के दूसरे और जो प्लेटफॉर्म्स हैं, अखबार भी, हिंदी अखबार उसमें कम नहीं है, इनके जरिए कहीं ना कहीं कुछ चीजें प्लांट की जा रही हैं। और जब नेता सत्ताधारी दल के बड़े-बड़े नेता जब बयान देते हैं तो साफ हो जाता है कि प्लांट कहां से हो रहा है। कभी अचानक खड़ा कर दिया जाता है एक, एक, एक हवा कि साहब सनातन पर खतरा है, हिंदुत्व पर खतरा है। अरे भाई, जिस देश में एब्सोल्यूट मेजॉरिटी, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी हिंदू धर्म को मानने वालों की है, वहां खतरा किस पर होगा? और दुनिया भर तो कहती है कि भारत में इस समय खतरा तो माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोगों पर है। और जिस तरह के हादसे, जिस तरह की घटनाएं, जिस तरह का अटैक, जिस तरह का हमला उन पर हो रहा है, ये सब जानते हैं कि ये सच है। लेकिन हौवा खड़ा किया जाता है कि हिंदुत्व पर खतरा है, हिंदू धर्म पर खतरा है। पहले हिंदू धर्म कहा जाता था, फिर हिंदुत्व कहा जाने लगा। ये पता नहीं कौन तत्व है, सावरकर साहब ने खोजा था, उसको अब, अब, अब उछाला जा रहा है गांव-गांव में, कस्बे-कस्बे में, शहर-शहर में।
अब नया आया है सनातन। अब सनातन भी हम सब जानते हैं कि ये शब्द जो है पॉपुलर हुआ जो थोड़ा बहुत, वो आर्य समाज के और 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 जो हिंदू धर्म के अपने आप को ठेकेदार मानते थे उस दौर में जो दोनों ओर से जो दलबंदी होती थी, उस पूरे उस पूरे के पूरे जो एक रसाकशी थी दोनों में कि वो रिफॉर्म्स चाहते थे, वो अलग ढंग का एक सुधार एक सुधारात्मक या संशोधन वादी एक तरह का हिंदू धर्म चाहते थे, अलग ढंग का जिसको आर्य समाज कहते थे, और वो कहते थे नहीं जी हम तो बिल्कुल सनातनी हैं, हम तो सनातनी हिंदू हैं। तो मेरी आज की जो स्टोरी का लब्बो-लुबाब है कि ये जो खालिस्तान का हौवा है, उसका जो एक प्रेत बुलाया जा रहा है, ये क्यों? सबसे बड़ा जो सवाल है कि क्या मौजूदा सरकार, उसके पास क्या ठोस कारण है, क्या ठोस तथ्य हैं? हम कनाडा की घटना के बारे में अगर बात करेंगे आज तो हमारा समय जाया होगा क्योंकि वो अलग मसला है। लेकिन जिस मसले पर हम बात कर रहे हैं, मैं पंजाब पिछले दिनों भी गया था और अभी कल भी मैं पंजाब के आसपास ही था। मुझे उस इलाके में तो कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिला जो कहीं से भी खालिस्तान की इवन चाय की दुकान पर, सड़क पर, ट्रेन में या किसी बड़े ढाबे में कहीं भी जो खालिस्तान की चर्चा कर रहा हो। तो टीवीपुरम में ये चर्चा आ कहाँ से रही है? विभिन्न पार्टियों के प्रवक्ताओं के बीच यह बहस छेड़ कौन रहा है और, और क्यों छेड़ रहा है? पंजाब को जिन चीजों की जरूरत है, देश के किसी भी स्टेट को, देश के किसी भी राज्य को जिस चीज की जरूरत है, वो है बेरोजगारी से मुकाबला करने की ठोस रणनीति, गरीबी को खत्म करने की परियोजना, अच्छी अच्छी स्कीम, महँगाई कम करने के लिए एक बेहतर सोच समझदारी, इरिगेशन के लिए ठीक-ठाक परियोजना और 24 घंटे बिजली कैसे रहे, ये सब चीज़ें ज़्यादा ज़रूरी हैं। किसानों को 50% एमएसपी कैसे मिले, यानी उनके पूरे खर्च फसल का जो कर पा रहे हैं उसके बाद भी उनको 50, 50% कम से कम उनको और ज़्यादा लाभ मिले, ये काम कौन करेगा? तो इन चीज़ों को हल करने के बजाय खालिस्तान का एक ऐसा हौवा खड़ा किया जा रहा है जिसका कोई मतलब नहीं है। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि सरकार अपनी विफलताओं को छुपाने के लिए 2024 के मद्देनजर, चुनाव के मद्देनजर ये झूठ मूठ का बिल्कुल बेवजह इस तरह का हवा खड़ा कर रही है। यही जानने के लिए मैंने पंजाब में काम करने वाले एक बहुत ही मजे हुए पत्रकार, अनुभवी पत्रकार, जो देश विदेश के बारे में भी जानते हैं और अपने स्टेट के बारे में तो बहुत अच्छी तरह जानते हैं, शिविंदर से हमने बात की। शिविंदर सिंह, आपका स्वागत है न्यूज़ क्लिक की इस चर्चा में। आप ये बताएँ कि इसके पीछे वजह क्या है?
Urmilesh जी, इसके पीछे जो मकसद है वो बिल्कुल साफ है, किसी से भी लुका हुआ नहीं है। 2024 का चुनाव है। असल में बात यह है कि पंजाब है जो, जहाँ सिख धर्म है, सिख समुदाय है, लगातार इस पे पंजाब के मामले में हम देख रहे हैं कि सिखों के मामले में लगातार जो भाजपा की नरेंद्र मोदी सरकार है वो उन्होंने उसने कई सारे मोर्चे खोल रखे हैं। एक तरफ तो वो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि हम सिखों के प्रति बहुत उदार हैं, हम गुरु गोबिंद सिंह जी का दिन भी मनाते हैं, छोटे साहबजादों का दिन भी मनाते हैं, पर जब वो मनाते हैं तो उनको एक खास रूप में ढालने की कोशिश करते हैं। जैसे कि गुरु गोबिंद सिंह जी की इंसानियत के लिए लड़ी हुई लड़ाइयों को वो दिखाने की कोशिश करते हैं कि वो माँ माँ भारती के लिए उन्होंने लड़ाई लड़ी है। छोटे साहबजादों को भी इसी तरह ही पेश किया जाता है। दूसरा ढंग एक और है कि एक तरफ दिखाना कि हम आपके बहुत बड़े हमदर्द हैं, एक तरफ से खालिस्तान का हौवा भी खड़ा करना। खासकर जब हमने देखा कि 2020 के में जो किसान आंदोलन शुरू हुआ था, किसान आंदोलन के बाद लगातार जो पंजाब है वो नरेंद्र मोदी की सर, सरकार की आंखों में रड़क रहा है। उनको लग रहा है कि एक ऐसा स्टेट है जिसने एक बहुत बड़ी लोकतांत्रिक आंदोलन खड़ा कर दिया, कहीं ना कहीं फिर से वो ऐसी चीज ना हो जाए। इसलिए पंजाब में कई तरह की चीजें देख रहे हैं। वो चाहते हैं कि सिखों में एक कई सारे सेक्शन पैदा कर दिए जाए, इनको डिवाइड कर दिया जाए। यहाँ पंजाब में ही है सिख वर्सेस हिंदू, वो नहीं चलेगा तो जट बनाम दलित, इस तरह के कई कुछ चलाए जाए, कई मोर्चों में अपनी जो है ये अपना काम किया जाए। हम देख भी रहे हैं कि सिखों में एक छोटा सा ऐसा सेक्शन भी खड़ा हुआ है जो इस तरह की बोली बोल रहा है, जिसका सिख धर्म की आइडियोलॉजी से भी लेना देना नहीं, यहाँ तक कि वो कभी खालिस्तानी जो अपने को कहाते हैं उनकी भी वो बोली नहीं रही। जैसे कि हम मुसलमानों के लिए क्यों खड़े, हम जो है कि हम क्यों अल्पसंख्यकों के लिए आवाज़ उठाएं, धर्मांतरण का मुद्दा कभी भी नहीं रहा। जैसे फॉर एग्जांपल दीप सिद्धू, जो अमृतपाल का जो उदय हुआ, अमृतपाल जो आया, वो सारा हम देख सकते हैं। उसी तरह के निहंग टोली है जिन्होंने सिंघू बॉर्डर पे कई सारी ऐसी हरकतें की थी, वो उनको हम उस रूप में देख सकते हैं। लेकिन जो पंजाब की तस्वीर है वो क्या है, पंजाब में एक तो खालिस्तान नाम की कोई चीज है नहीं, उसका कोई सपोर्टर है नहीं है जो दिखा के हुआ खड़ा किया जाता है। हाँ, एक आधा परसेंट कोई हो सकता है खालिस्तान की सपोर्टर वाला, सपोर्ट वाला, पर पूरा पंजाब जो है वो उसकी और बहुत सारी समस्याएं हैं। पंजाब की किसानी की समस्या है, यूथ की समस्या है, ड्रग की प्रॉब्लम है, लेकिन ऐसी कोई चीज नहीं है। दूसरी चीज, पंजाब में एक चीज को लेके रोष जरूर है, जो कि पंजाब की एक फेडरल मांगे हैं, जो पंजाब की एक संवैधानिक मांगे हैं, चाहे भाषा का मुद्दा हो, पानी का मुद्दा हो, इनको सरकारों ने हल नहीं किया, जिसके लिए सरकारें ही दोषी है। ये हमेशा खदशा कहीं ना कहीं रहता है, जो आने वाली पीढ़ी है वो कहीं जब एक आपको लगता है कि पूरी राजनीति में खला होता है, वैक्यूम होता है, तो कहीं उसमें राइट विंग अपना प्रभाव ना बना ले, वो एक खदशा रहता है जो कि अभी पंजाब में कोई दूर दूर तक दिख नहीं रहा। दूसरी चीज जो कनाडा वाला भी जो इशू है, हम कनाडा में भी देखें, कनाडा की महज दो फीसद आबादी है, तो उसमें भी सारा ये नहीं कि जैसे हमारा टीवी दिखा रहा है कि सारा कनाडा है जो वो, वो खालिस्तानियों के रंग में रंगा गया, जैसा वहां के सारे सिख ही खालिस्तानी, ऐसा नहीं है। उनका भी बहुत कम आधार है। और ये बात जरूर है कि वो जब बोलते हैं वो ज़्यादा जो है वो लाउड होकर ज़्यादा बोलते हैं, लेकिन कनाडा में पूरी तरह नहीं, वो बटे भी हुए हैं, बहुत सारे वहाँ लिबरल भी हैं, कोई कंजर्वेटिव पार्टी के साथ किसी का लेना देना है, किसी का एनडीपी के साथ लेना देना है। सो इसलिए एक बात तो साफ है कि ऐसी कोई चीज़ नहीं है। अब कहानी हमें जो ये लग रही है कि पंजाब एक ऐसा स्टेट है जिसने किसान आंदोलन भी खड़ा किया, इससे पहले भी बहुत सारे आंदोलनों में मोरी रहा है। यहाँ जो एक सिविल सोसाइटी है, जो एक जन संगठन है, वो बहुत ताकतवर पोजीशन में है। ये कहीं ना कहीं मोदी सरकार को रड़कते भी है। इसी तरह किसान आंदोलन के समय भी इन्होंने कॉमरेड वर्सेस सिख का एक नैरेटिव चलाया। वो नैरेटिव का साफ कारण है क्योंकि पंजाब की जो बड़ी दो क्रांतियां हैं, जिसमें सिख धर्म है या फिर कम्युनिस्ट मूवमेंट है, प्रोग्रेसिव मूवमेंट है, ये बहुत सारे मुद्दों पे इकट्ठे मिलके चलते हैं। तो इनको आपस में लड़ाया जाए, पंजाब को लड़ाया जाए धर्म के नाम पे, पंजाब को लड़ाया जाए जाति के नाम पे, वो सब कुछ इन्होंने दो तीन साल में करने की कोशिश की है। पंज-, लेकिन पंजाब उससे निकला है, क्योंकि जैसे अमृतपाल वाला भी किस्सा आया तो आपने देखा होगा कोई मास पे उसको सपोर्ट नहीं मिली। जो अच्छा, जो अमृतपाल या उसके मित्र जो बोलते रहे हैं वो बिल्कुल भाजपा वाली बोली रही है। अच्छा, जो खालिस्तान का भी जो उठा, इशू उठाते हैं, सबसे बड़ी बात तो यह है कि इनके लिए ये करने वाली बात है, इनसे सवाल करने वाले है कि भाई बहुत सारे खालिस्तानी नेता जैसे कि रिपुदमन सिंह था, रिपुदमन सिंह है, उसको आपने ब्लैकलिस्ट से बाहर निकाला, आप वो यहाँ तक अजीत डोभाल जी से वो मुलाकात भी करता है, नरेंद्र मोदी जी की प्रशंसा करता है वो, तो ये क्या चक्कर हुआ? आप तो कहते हैं कि खाल-, खालिस्तानियों के मामले हम बहुत स्ट्रांग है। इसी तरह एक मिस्टर जसपाल अटवाल थे, आपको याद होगा कि 2018 में जब वो ट्रूडो के साथ आए थे तो भारत के कई सारे खबरी चैनलों ने ये नैरेटिव चलाया कि देखो जी एक खालिस्तानी के साथ ट्रूडो आ गया, जबकि उनको वीजा बकायदा भारत सरकार ने दिया। बाद में पता लगा कि मोदी के वो प्रशंसक है, उन्होंने अपने व्हाट्सएप पे नरेंद्र मोदी जी की फोटो लगाई हुई थी। तो ये क्या है भाई? सो इस कारण हमें ये लगता है कि ये एक बहुत एक हवा है, इसका सीधा सीधा लेना देना है कि पूरे भारत को खालिस्तान का हुआ खड़ा करके 2024 का वोट है, बहुगिनती जो समुदाय है भारत का, उसको डरा कर जो खालिस्तान के नाम पे वोट लेना, इसके सिवा कुछ नहीं है। इसकी जमीनी हकीकत पंजाब में कोई हमें दिखाई दे नहीं रही। खालिस्तान के इशू को ये क्रिएट किया जा रहा है।
और बिल्कुल आखिर में चलते चलते दोस्तों, एक बहुत दिलचस्प कहानी मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं, वो है ठाकुर का कुआं।
ठाकुर का कुआँ एक देश के जाने माने कवि, लेखक, बुद्धिजीवी ओम प्रकाश वाल्मीकि की कविता है। ओम प्रकाश वाल्मीकि स्वयं दलित समाज से आए थे और उनकी जो किताबें हैं बहुत मशहूर हैं, काफ़ी पढ़ी जाती हैं। और हाल के दिनों में जब चीज़ों में थोड़ा बदलाव हुआ है तो उनकी कुछ किताबें तो विश्वविद्यालय स्तर पर भी पढ़ाई जाती हैं। तो ठाकुर का कुआँ ये कविता जो बहुत छोटी है, मैं अभी आपको सुना रहा हूँ। इसको आरजेडी के जो सांसद हैं प्रोफेसर मनोज झा, जो दिल्ली विश्वविद्यालय में पढ़ाते हैं, उन्होंने राज्यसभा में पार्लियामेंट के स्पेशल सेशन के दौरान राज्यसभा में इस कविता को सुनाते हुए कुछ अपनी बात कही। कविता क्या है सुन लें पहले। चूल्हा मिट्टी का, मिट्टी तालाब की, तालाब ठाकुर का, भूख रोटी की, रोटी बाजरे की, बाजरा खेत का, खेत ठाकुर का, बैल ठाकुर का, हल ठाकुर का, हल की मूठ पर हथेली अपनी, फसल ठाकुर की, कुआँ ठाकुर का, पानी ठाकुर का, खेत खलिहान ठाकुर के, गली मोहल्ले ठाकुर के, फिर अपना क्या? गाँव, शहर, देश क्या? मतलब कुल मिलाकर कविता इस तरह से खत्म होती है। इस कविता को जैसे ही मनोज झा ने पढ़ा, संसद में भी एक प्रतिक्रिया सामने आई। कई सांसदों ने कहा कि आप एक एक बिरादरी को के बारे में ये क्यों कमेंट कर रहे हैं, ठाकुर ठाकुर बार बार कह रहे हैं। मनोज झा ने कहा कि ये ठाकुर किसी बिरादरी के बारे में नहीं है, ये एक प्रतीक है, ये कवि कवि ने एक सिंबल के रूप में इस्तेमाल किया है इसका, और एक फ्यूडल जो एरोगेंस है या फ्यूडल जो डोमिनेंस है उसको चित्रित करने के लिए ये बात कवि ने कही है। मेरे अंदर भी ठाकुर हो सकता है, आपके अंदर भी ठाकुर हो सकता है, किसी और के अंदर भी ठाकुर हो सकता है, जो बिल्कुल किसी अन्य बिरादरी का हो, वो कोई और बिरादरी का भी हो सकता है, लेकिन जो दबदबा कोई कारपोरेट भी ठाकुर की तरह हो सकता है, खासकर बहुत सारे पिछड़े देश हैं तो उनमें मानसिकता एक ही तरह की रहती है, डोमिनेंस की, एकाधिकार की। तो उनका कहना था कि ये एकाधिकार की या एक दबंगई की जो मानसिकता है, कविता उस पर है। अब हो ये रहा है कि मनोज झा को बहुत सारे हलकों से धमकियाँ मिल रही हैं, यहाँ तक कि उनकी अपनी पार्टी के एक विधायक चेतन आनंद ने उनके खिलाफ बहुत जहरीला बयान दिया, और उनके जो पिता हैं जो बहुत ही राजनीति में बिहार की, क्या देश के स्तर पर भी वो काफ़ी विवादास्पद और कुख्यात तक रहे हैं। उन्होंने एक आईएएस ऑफिसर, उनकी जो नृशंस हत्या जो हुई थी बिहार में कई साल पहले, उसमें वो न केवल अभियुक्त थे बल्कि उसके सजा याफ्ता कैदी भी रहे। उन पर यानी सजा सजा उनको हो गई थी उस मामले में, कृष्णैया साहब की हत्या हुई थी। और लंबे समय बाद उनको आ, समय पूरा होने से पहले ही, यानी जो उनका आ, आ, जेल में जो उनकी अवधि थी, उस अवधि से पहले ही मौजूदा सरकार ही, जिसमें आरजेडी स्वयं एक कॉन्स्टिट्यूएंट है, नीतीश कुमार जी की सरकार, उन्होंने पहले उनको रिहा कर दिया। इसको लेकर भी बहुत विवाद हुआ था। उन्होंने भी बल्कि मनोज झा पर, उन आनंद मोहन जी ने जिनका नाम है, उन्होंने भी मनोज झा पर कुछ आ, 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 बयान दिए अपनी ही पार्टी के, मतलब उनकी पार्टी तो खैर नहीं है, उनके बेटे उस पार्टी में हैं, लेकिन माना यह जाता है कि वो भी काफ़ी करीब हैं जेडीयू या आरजेडी के, लेकिन उनका भी एक तरह से आ, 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 उनको भी नागवार गुजरी है कविता। तो इस पर मनोज झा ने फिर बयान दिया, कई जगह उन्होंने यूट्यूब पर भी अपनी बातें कही और ओवरऑल अखबारों में भी कई जगह बयान दिए कि साहब ये किसी जाति पर कविता नहीं है, ये एक, एक पोएटिक एक्सप्रेशन है और इसको इसी रूप में लिया जाना चाहिए। हमारा मकसद किसी भी जात बिरादरी को आहत करना नहीं है। तो हालत ये हो गई है कि पहले लोग किसी धर्म के नाम पर आहत हो जाते थे, अब अपनी जाति का नाम आते ही कोई आहत हो जाता है। यानी अगर वो सिंबल के रूप में भी कहीं इस्तेमाल हो रहा हो तो इसको लेकर के लोग आहत हो जा रहे हैं। तो ये एक घटना है। अभी तो उनको ये भी धमकी दी गई है कि सर कलम कर देंगे उनका। तो उनकी पार्टी के नेता, बहुत बड़े नेता जो हैं, आ, प्र, उनके प्रमुख नेता, वो सभी कह रहे हैं कि उनको सिक्योरिटी प्रदान की जाए, उनको सुरक्षा दी दी जाए, और ये जायज़ भी है ये इस तरह की मांग करना। लेकिन सबसे दिलचस्प बात यह है कि जो आरजेडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं लालू प्रसाद यादव, उन्होंने मनोज झा का जमकर बचाव किया है और उन्होंने कहा है कि उनका भाषण ऐतिहासिक रहा है, उन्होंने जो कुछ कहा ठीक कहा है और वो एक इंटेलेक्चुअल हैं, उनको इसी रूप में सम्मानित सम्मान दिया जाना चाहिए। इसके अलावा जो प्रदेश के जो अध्यक्ष हैं आरजेडी के, जो स्वयं बल्कि उसी समुदाय से आते हैं जिस समुदाय से आनंद मोहन या चेतन आनंद आते हैं, जगदानंद सिंह, जगदानंद सिंह ने भी मनोज झा की बात का समर्थन किया है और उन्होंने कहा है कि उन्होंने जो भी कहा वो बिल्कुल सही है, ऐतिहासिक पर्सपेक्टिव में अपना बयान दिया है। तो दोस्तों आज हम यही सब बातें आपके सामने रखना चाहते थे। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।